Hi guys, कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे. Last video में मैंने आपको legal entry से लेकर staff entry तक सारा process बताया था. इस video में मैं आपको next step बताने वाली हूँ, कि आप staff में अपने paper कैसे submit कर सकते हो, जिसे हम बोलते हैं staff में paper log करवाना. तो आज मैं आपको बताऊंगे कि आप खुद staff में कैसे paper log करवा सकते हो, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से documents आपको चाहिए submission के लिए. आपको चाहिए आपका passport, proof of entry जिसको legal entry बोलते हैं, job contract ये आपको दो बार upload करना है, जहां पर means of substance लिखा है, वहां पर भी आपको job contract upload करना है, और जहां पर job contract मांगा गया है, वहां भी आपको ये ही upload करना है. इसके बाद आपको आपकी PCC चाहिए आपकी home country से, जहां से आपको, उसके बाद आपको PCC चाहिए उस country से, जिसमें आप एक साल से ज़्यादा रहे हो, अगर आप किसी भी country में नहीं रहे हैं, एक साल से ज़्यादा तो आपको ये नहीं चाहिए, उसके बाद आता है आपका house contract, अगर आपके पस house contract नहीं है, तो जुनता चलेगा, उसके बाद आपको सग्राण सा social number चाहिए, ये आपको सग्राण सा social office से एक paper print पर मिलता है, आप वो upload करोगी यहाँ पे, उसके बाद आपको चाहिए NIP number, डिसको fiscal, contribute और finance number भी बोला जाता है, ये भी आपको paper पर मिलता है, ये आपको paper scan करके upload करने है, सबसे पहले हम सेप के website पर जाएंगे, इसका link मैं आपको description box में दे दूँगी, website पर जाकर हमें registration पर क्लिक करना है, यहाँ पर हम अपना account क्रेट करेंगे, यहाँ पर आप अपना email address लिख कर, उसके बाद एक password चूज कर लीजिए, और फिर same password अगली टाप में फिर से लिखिए, उसके बाद आपको registration पर क्लिक करना है, registration confirmation के बाद आपको एक email आएगी, और आपको अपने email चेक करनी है, आपको यहाँ दिएगे एक link पर क्लिक करना है, इससे आपका email address confirm हो जाएगा, फिर आप सेफ की website पर login कर सकोगे, फिर यहाँ पर आपको अपना email address और जो password आपने चूज किया था, वो password यहाँ पर डाल की, फिर आपको यहाँ पर तीन options मिलेंगी, अगर आपके पस job contract है, तो आप first option पर क्लिक करोगे, अगर आपके पस promise contract है, तो आप second option चूज, आप जो भी option चूज करोगे, उसके बाद आपको यह form मिलेगा, फिर आपको अपनी details फिल करनी है, आपका नाम, आपके nationality, married who, unmarried who, place of birth, आपके father का name, mother का name, date of birth, उसके बाद आपको अपने passport की detail फिल करनी है, उसके नीचे आपको अपने वीजा की detail फिल करनी है, उसके नीचे आपको अपना address फिल करना है, address के नीचे आपको अपने job के बारे में बताना है, आपका physical number लिखना है, फिर आपको अपना social number लिखना पिर आपको अपने profession के बारे में लिखना है, और अपने contract की start date लिखनी है, इसके नीचे आपको अपने employer की पूरी detail देनी है, employer का निफ नमबर, नाम, telephone number, address, और इसके नीचे आपको अपरे की detail देनी है, आपको बताना है कि आप शंगन एरिया में कब आये थे, वो date लिखनी है उसके बाद आप Portugal में कौन से date को इंटर हुए थे, उसके नीचे आप कौन से airport पर आये थे, आपको document submit कर देनी है, उसके बाद आपको जो मैंने starting में list बताये थे, वो सारे documents upload कर देनी है, और submit कर देनी है, एक बाद document submit हो गए, फिर आप इसमें से कोई भी detail edit नहीं कर पाओग document submit करने के बाद आप जब भी जाओ, अपने documents login करके दुबारा से चेक कर सकते हो, लेकिन edit नहीं कर सकते हो, आपने जो भी documents upload किये थे, और कौन से date को किये थे, वो भी आप यहां पर चेक कर सकते हो, अगर आपको अपने log QI paper कैंसल करने है, तो आप वो भी यहां से कर सकते हो I hope आपको मेरा यह video informative लगा, thank you so much for your support, अगर आपने मेरी पहली videos नहीं देखी तो please मेरे YouTube चैनल पर जाके देखिए, वीडियो को like और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, अपने friends के साथ videos share के जीए, ताकि वो भी अपने paper खुद लोग करके अपने पैसे बचा सके, टेक स्में पार को आपको मत भी और चैनल पर चैनल पर चैनल प्सक्राइब करें कर्यों सकती स्थरा प्सक्राइब करते हैं